ये पीडीए का फॉर्मूला कैसे ईजाद हुआ, उसकी उसको कैसे लेकर आए?
एक दौर था मंडल आंदोलन का जब मिले मुलायम कांशीराम हुआ, उसके बाद एक ऐतिहासिक दौर आया जब 2019 में सपा और बसपा का गठबंधन हुआ। हमने शुरुआत वहां से देखी कि जब वो इंडिया गठबंधन बन रहा है, एक तरफ दिल्ली में कोई नेता कह रहे हैं कि एक अकेला सब पर भारी है, फिर एक वक्त ऐसा आता है कि सबसे बड़ा एजेंडा पूरे पिछले तीन दशक की राजनीति का राम मंदिर, 22 जनवरी, और उसके आसपास का पूरा माहौल ऐसा है कि ऐसा लगता है कि यूपी में कोई लड़ाई ही नहीं है। कहाँ अवध जहाँ राम निवास था, तो राम जो सबके थे, राम दिलों में थे, एक राम कबीर के थे, कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे बनमाए, ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे ना है। पर एक बार की बात है, आदरणीय नेताजी मुलायम सिंह यादव जी वो जब थे तो उनके ऊपर ये आरोप लगाया गया कि आपको तो कहा जाता है कि यादवों की पार्टी है, मुसलमानों की। उन्होंने उसी इंटरव्यू में कहा कि तुम यहीं बैठे हो, जितने लोग मेरे आसपास देख लो, मेरे एक तरफ जनेश्वर मिश्र बैठे हैं तो दूसरी तरफ बेनी प्रसाद वर्मा बैठे हुए हैं। सो पाने बांधी गांठ, पिछड़ा पावे सौ में साठ।
नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, uttar pradesh में बहुत बड़ा खेल हुआ है। सैंतीस लोकसभा सीटें जो कि यहां पर samajwadi party ने जीती और सात सीटें congress पार्टी ने जीती। तो इंडिया गठबंधन ने कमाल किया है और इसी पर हम चर्चा करने के लिए, बातचीत करने के लिए बहुत ही खास मेहमान लक्ष्मण यादव जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, स्टूडियो में हमारे मौजूद हैं। उनसे बातचीत करते हैं। डीओ में प्रोफेसर रह चुके हैं, राजनीति को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं और ख़ास बात यह है कि इस बार का लोकसभा का चुनाव uttar pradesh में बहुत करीब से देखा है लक्ष्मण जी ने और samajwadi party के बहुत ही जो भी कहा जाए थिंक टैंक थे उनमें से एक लक्ष्मण यादव भी रहे हैं। उनसे हम बातचीत करते हैं। सबसे पहले लक्ष्मण जी, बहुत स्वागत है आपका Bharat ek soch पर। और इस बार का चुनाव, ये क्या पहले से लोगों को उम्मीदें थीं, samajwadi party के लोगों को उम्मीदें थीं, और इतना बड़ा चेंज, सैंतीस सीटें सपा की अकेले आना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो ये हुआ कैसे, इसके पीछे की वजह क्या रही?
जी, बहुत शुक्रिया आपका। और आ, samajwadi party बहुत पुरानी, बड़ी और लगातार उतार चढ़ाव देखते हुए अपना काम कर रही है। हम लोग तो पीछे से उसमें एक मदद करने वाली भूमिका में रहे। और हाँ, ये बात बहुत दिलचस्प रही कि इस चुनाव को बहुत करीब से देखने का मौका मिला और पिछले कई महीने से इस चुनाव को बहुत करीब से देखा, एक एक चीज़ देखी। हमने शुरुआत वहाँ से देखी कि जब वो इंडिया गठबंधन बन रहा है, एक तरफ दिल्ली में कोई नेता कह रहे हैं कि एक अकेला सब पर भारी है, फिर एक वक्त ऐसा आता है कि सबसे बड़ा एजेंडा पूरे पिछले तीन दशक की राजनीति का राम मंदिर, 22 जनवरी, और उसके आसपास का पूरा माहौल ऐसा है कि ऐसा लगता है कि यूपी में कोई लड़ाई ही नहीं है, मामला सब एक तरफा जा रहा है। वहाँ से सब कुछ देखते समझते आ रहे।
और उसके बाद पिछले तीन महीने, वो तीन महीने जिसमें हमने,
नहीं, वो तीन महीने पे आऊँगा, लेकिन क्या है ना कि आपसे बात करके एक सहूलियत ये है कि हर चीज़ आप बता सकते हैं कि वो आइडिया कहाँ से आया, उस पर कैसे अमल किया गया, akhilesh yadav जी की उस पर क्या राय थी, ये पीडीए का फॉर्मूला कैसे ईजाद हुआ, उसकी उसको कैसे लेकर आए।
अब मेरा मानना है कि ये पीडीए खुद akhilesh yadav जी का ईजाद किया हुआ है। आ, हम लोग जैसे बहुत सारे लोग, बहुत वरिष्ठ लोग भी, चूँकि पार्टी पुरानी है, बहुत दिनों से संघर्ष कर रही है, तो बहुत सारे लोग उसमें हैं। सबकी अपनी राय होती है, सबकी अपनी भूमिका होती है। akhilesh yadav जी ने ये बात देखी, समझी कि अच्छा हाँ ये कोई है प्रोफेसर जिसको इस बात की सज़ा मिल रही है कि वो भी संविधान की बात कर रहा है, बाबा साहब लोहिया की बात कर रहा है, तो एक जुड़ाव अपने आप वैचारिक जुड़ाव हो गया। लेकिन उसके पहले उस पूरी टीम में इस बात को लेकर के पूरी रणनीति बनी हुई थी और खुद akhilesh yadav जी की। मैं एक बात इसके पूरी पृष्ठभूमि में जब समझा तो 2019 का गठबंधन इसके लिए एक बड़ी भूमिका निभाता है।
जी। अच्छा।
एक दौर था मंडल आंदोलन का जब मिले मुलायम कांशीराम हुआ, उसके बाद एक ऐतिहासिक दौर आया जब 2019 में सपा और बसपा का गठबंधन हुआ, एक तरफ डॉक्टर लोहिया, एक तरफ डॉक्टर अंबेडकर।
बिल्कुल।
वो चुनाव में उतना कारगर नहीं साबित हुआ और गठबंधन बसपा की तरफ से जल्दी तोड़ लिया गया। तो दो पार्टियों का गठबंधन तो टूटा, लेकिन डॉक्टर लोहिया और डॉक्टर अंबेडकर का जो गठबंधन था वो akhilesh yadav ने नहीं तोड़ा और उसको थोड़ी दूर तक निभाया। 2022 के चुनाव में उसको निभाया, बहुत सारे लोगों को जोड़ा, प्रतिनिधित्व दिया, वो चुनाव जीत भी रहे थे, लेकिन सरकार नहीं बनी। उसके बाद से लगातार जब भी मैं मिला, एक ऐसा नेता जिसके विचार में ऐसा अद्भुत स्पष्टता देखने को मिली, वो मुझसे कहते थे कि हजारों साल के शोषण की लड़ाई अब बन चुकी है, ये कोई सामान्य लड़ाई नहीं है और इस लड़ाई को अब उसी बुनियाद पर लड़ा जाएगा जो बुनियाद समाजवाद की है, डॉक्टर अंबेडकर और डॉक्टर लोहिया की है। उससे होते होते वो एक दिन पीडीए का रूप लेता है, पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। तो मैं इस पूरी भूमिका में खुद एक ऐसे नेता को देख रहा हूँ जो अपने विचार में एकदम स्पष्ट हो गया है। लोग उसके ऊपर हमला करते हैं, लोग पीडीए पर सवाल उठाते हैं, पीडीए से आहत होकर के पार्टी छोड़ करके धोखा भी दे देते हैं, सब कुछ झेला, लेकिन उस नेता ने पीडीए को पकड़ा और वो एक ऐसा अलायंस बन गया था जिसने uttar pradesh में कमाल कर दिया।
जी। बिल्कुल, तो ये देखिए अंदर की बातें क्या हैं और वो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं लक्ष्मण जी से। अब आ जाते हैं लक्ष्मण जी अयोध्या पर, बहुत चर्चाएं हो रही हैं। अवधेश प्रसाद ने वहां पर चुनाव जीत लिया, लल्लू सिंह को चुनाव हरा दिया। अब लोग, कुछ लोग कह रहे हैं कि लल्लू सिंह ने जो संविधान को लेकर बयान दिया उसकी वजह से हारे, कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं जनता ने मन बना लिया था। एक बात और है लक्ष्मण जी, हम भी फील्ड पर गए, इस पूरे चुनाव को कवर किया, अंडर करंट बहुत था, लोग खुलकर बोले नहीं माइक पर, लेकिन जब रिजल्ट आए तो चौंका दिया। कैसे?
देखिए ये बात तो बिल्कुल सही है। पहली बात ये कि ये चुनाव जनता लड़ रही थी, जनता मन बना चुकी थी, लेकिन इस बार बहुत खामोश थी। ये बात बिल्कुल आपने सही कही पहले चरण से लेकर के, क्योंकि उन लोगों को भी ये गुमान था कि अब की बार 400 पार से शुरू करते हैं, एक ही दो चरण बाद उन्हें भी हवा समझ में आ गई। फिर वो उनके लोगों ने ये बात कही, चाहे वो लल्लू हों, सिंह हों, चाहे वो ज्योति मिर्धा हों, अनंत हेगड़े हों या खुद प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार हों, उन्हीं लोगों ने ये बात फैलाना शुरू किया कि संविधान बदलने के लिए 400 सीटें चाहिए। ये बात और इसकी क्रेडिट akhilesh yadav को, मैं मैं कह रहा हूं कि ना uttar pradesh में जो कमाल हुआ उसके पीछे तीन वजह हैं। पहली कि संविधान बदल देंगे, हम संविधान बचाने आए हैं, संविधान मंथन का वक्त है, एक तरफ संविधान भक्षक, एक तरफ रक्षक, ये बात जनता तक पहुंच गई। दूसरी, akhilesh yadav का पीडीए फॉर्मूला। पीडीए फॉर्मूला वो फॉर्मूला था जिसने एक ऐसा अलायंस पब्लिक के बीच किया और वो अलायंस इनको कामयाबी में तब्दील कर देता है। और तीसरा, लीडरशिप। कोई भी फॉर्मूला, कोई भी एजेंडा, नैरेटिव तब तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि उसको लीड करने वाला जो नायक है आगे वो उसको साध न ले। akhilesh yadav ने उसे साधा, लोगों के बीच गए तो जनता की बात की। विपक्ष ने उनके ऊपर हमला किया, शहजादे, दो लड़के, उसके बाद क्या क्या बोला, बहुत तरह के निम्न स्तरीय हमले। akhilesh yadav उस कीचड़ में नहीं उतरे, मुस्कुराते हुए, तंज करते हुए, सटायर, ह्यूमर, विट का इस्तेमाल करते हुए कमाल की चीज़ें, वो शहमात देने से लेकर के सब कुछ उन्होंने किया और वो कमाल जनता में दिखा। तो जनता नाराज, नाउम्मीद और खफा थी, उसे जरूरत थी एक ऐसा नेता कि जो उनकी नाराजगी को चैनलाइज करे और उसकी उम्मीदों को एक दिशा दे। ये भूमिका akhilesh yadav की। और इसी भूमिका में अयोध्या पर आते हैं। अयोध्या में akhilesh yadav की इस बात के लिए तारीफ करनी होगी। अयोध्या चुनाव परिणाम कई वर्षों तक आने वाले दिनों में इस देश की राजनीति को समझने का एक टूल बनेगा। जब सांप्रदायिकता का सियासी रथ उफान पर था और जो मुद्दा पिछले तीन दशक की राजनीति का केंद्रीय मुद्दा था, वो जब अपने उफान पर था तो वो पार्टी हार गई जिसने उस मुद्दे का राजनीतिक लाभ लेना चाहा। वो पार्टी जो सांप्रदायिकता की राजनीति को आगे बढ़ाना चाहती थी, उस रथ को अयोध्या में रोक दिया akhilesh yadav ने। और इसका कमाल की क्रेडिट ये जाएगी कि एक सामान्य सीट पर एक दलित कैंडिडेट उतारा। ये है पीडीए, अवधेश प्रसाद पासी। और वो जो कमाल किया, उनका नाम ही अवधीश, अवध के ईश, तो वो है ना, तहाँ अवध जहाँ राम निवास था, तो राम जो सबके थे, राम दिलों में थे, एक राम कबीर के थे, कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे बनमाए, ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे ना है। वो राम सर्वव्यापी कई रूपों के थे। एक पार्टी ने उन्हें एक चुनाव का एजेंडा बना दिया, जो राम को लाए हम उनको लाएंगे। कौन राम को लाए भाई? ये सारी चीजें जनता में गई थी और मुझे लग रहा है जनता इस बात से खफा थी कि उनकी आस्था का सियासी इस्तेमाल हो रहा है। दूसरी बात, वहाँ की अपनी लोकल पॉलिटिक्स में वहाँ के लोगों को नाराज किया गया था। वहाँ विकास के नाम पर विनाश की बातें थी, लोगों के रोते हुए वीडियोज आए, लोग खफा थे। तीसरी और आखिरी बात, जब ये सारी नाराजगी एक तरफ होती है ना, तो नेतृत्व कौन कर रहा है? एक ऐसा लगभग 80 साल का एक नौजवान जिस जो इतना मृदुभाषी है, जो उनके बीच का है, जो ये कहता है कि मैं मैं मंदिर की बात क्या कर रहा हूँ, मैं तो इसी अवध में खेला हूँ, इसी मिट्टी में, और वो वहाँ का जन नेता और ऊपर से akhilesh yadav का नेतृत्व। मुझे लग रहा है अयोध्या एक बहुत बड़ा पैगाम है और पूरे देश की राजनीति का आज की तारीख का केंद्र बिंदु है अयोध्या, और वो कमाल akhilesh yadav ने किया।
अवधेश प्रसाद जी से इवन मेरी आज बात हुई तो मैंने भी यही पूछा, मैंने कहा मंदिर जाएंगे दर्शन करने के लिए, क्योंकि लोग अब सवाल कर रहे हैं इस तरह की, सोशल मीडिया देखिए लोग कह रहे हैं, तमाम तरह की बीजेपी के लोग भी कह रहे हैं। तो उन्होंने यही कहा कि मैं तो वहाँ पर पला बड़ा हूँ, वहीं पर मैंने ज़िंदगी बिताई है। उन्होंने कहा कि मेरे बाप दादा जो थे उनके नाम में राम है, हमारे तो रोम रोम में राम है। तो इस तरह से उन्होंने अपनी बात रखी। टिकट बंटवारे को लेकर बात करते हैं, टिकट बंटवारे को लेकर खूब चर्चा हुई, akhilesh yadav बदल रहे हैं, कंफ्यूज हैं, अब पर परेशान हैं, क्या प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं, क्या अंतर कलह चल रही है samajwadi party में, ये सब बातें हुई। लेकिन रिजल्ट आए तो वही प्रत्याशी जीत कर आए, तो ये भी अपने आप में बड़ी बात है। तो क्या वो एक स्ट्रेटजी का हिस्सा रहा, या फिर लोग अब कह रहे हैं, अब कह रहे हैं जीतने के बाद कि हाँ बहुत अच्छी स्ट्रेटजी थी कि भाई बताइए जीत कर आ गए, ये ये उनका दिमाग था कि प्रत्याशी अच्छे उतारे, तो इसको कैसे देखें?
और देखिए, राजनीति में होता यही है कि जब अंतिम परिणाम होता है सामने तो बाहर के लोग ये विश्लेषण करते हैं। हमने बहुत करीब से देखा है, ये वही पार्टी है जिस पार्टी के ऊपर इस बात के साजिशन टैग लगा दिए गए थे कि वो एक जाति और एक धर्म की पार्टी है। उस पार्टी को जानबूझकर उसके अपने उसूलों, उसके अपने राजनेताओं, एक बार एक बार की बात है, आदरणीय नेताजी मुलायम सिंह यादव जी वो जब थे तो उनके ऊपर ये आरोप लगाया गया कि आपको तो कहा जाता है कि यादवों की पार्टी है, मुसलमानों की। उन्होंने उसी INTERVIEW में कहा कि तुम यहीं बैठे हो, जितने लोग मेरे आसपास देख लो, मेरे एक तरफ जनेश्वर मिश्र बैठे हैं तो दूसरी तरफ बेनी प्रसाद वर्मा बैठे हुए हैं, एक तरफ मोहन सिंह बैठे हुए हैं तो एक तरफ जो है बलराम यादव बैठे हुए हैं। मतलब अलग अलग जाति समुदाय के लोगों को प्रतिनिधित्व दिया। akhilesh yadav जी ने जिस सपा का नेतृत्व किया वो एक नई सपा इस अर्थ में थी कि उसने इन तमाम साजिशों को अपने रणनीति से विराम लगा दिया। उन्होंने कहा कि अगर पीडीए की बात होगी तो केवल भाषणों में नहीं होगी, वो व्यवहार में होगी। और व्यवहार में ये हुई कि पचासी परसेंट आबादी को पचासी परसेंट टिकट दिया, और ये हाँ, और वो वो कामयाब कामयाबी यहाँ से निकल के आती है।
बिल्कुल ठीक बात है, दिखा है वो, दिखा है।
अगर आप डॉक्टर अंबेडकर की बात करते हैं, अगर आप डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की बात करते हैं, संसोपा ने बांधी गांठ, पिछड़ा पावे सौ में साठ, आप डॉक्टर अंबेडकर की बात करते हैं तो वंचित, शोषित, दलित, पिछड़े तबके को प्रतिनिधित्व देने की बात करते हैं। आपकी मूल्य और लड़ाई समाजवाद और अंबेडकरवाद की है तो वो हर एक स्तर पर दिखेगी। इस बार akhilesh yadav जी की रणनीति ये थी, टिकट बदलने को तो बहुत लोग बदलते हैं, बहुत लोग काम करते हैं, राजनीति में इसका कोई अर्थ नहीं रहता, अंतिम परिणाम मायने रखता है। और अंतिम परिणाम में पीडीए ही केंद्र बिंदु था, जिस पीडीए ने दो सामान्य सीटें हैं, मेरठ और अयोध्या, दोनों सामान्य सीटों पर दलित प्रत्याशी उतारे।
कुर्मी, कोयरी, तमाम जातियां, और उसके बाद फिर पासी, निषाद, राजभर, कोई मतलब अधिकांश जगह पर उन तबकों को प्रतिनिधित्व दिया गया जो असल में सोशल जस्टिस के लोग थे, विचारधारा के लोग थे, हक रखते थे टिकट का। तो नेता तो यही कामयाब नेता है ना, वो पहचान ले कि कौन कहाँ जीतेगा, उसका टिकट सामने रख दिया।
अच्छा, मुस्लिम चार चार मुस्लिम मेरे ख्याल से उतारे थे, मैं गलत नहीं हूँ।
चार के चारों जीत गए, चार के चारों जीत गए।
चारों चारों जीत गए।
उन्होंने जहां सवर्ण चाहिए था वहां सवर्ण दिया, जहां दलित चाहिए था, जो जीत सकता है।
हाँ,
भाई पार्टी है तो वो जीतने के लिए रणनीति बनाती है, जीतने के लिए काम करती है। और मैं मैं ये बात दावे से कह रहा हूं कि ये जो कुछ सीटें साजिशन प्रशासन ने हरवा दी, अगर वो न होती तो पचास से ऊपर ही आंकड़ा जाता।
पचास से ऊपर जाता।
मेरठ, अलीगढ़, फूलपुर, फर्रुखाबाद, फर्रुखाबाद में कितनी बार बिजली काटी गई, कितनी बार लाठीचार्ज हुई, जानबूझकर प्रशासन ने हरवाया है। इस तरह की साजिशें, दौर ऐसा आ गया है कि राजनीति करने वाले लोग राजनीतिक लड़ाई कहाँ लड़ रहे हैं, वो तो पीछे से वार कर रहे हैं। ऐसे में पीडीए एक ऐसी राजनीतिक लड़ाई थी जिसने सामने से पूरे देश की राजनीति को दिशा दे दी कि अगर आइडिया ऑफ इंडिया की बात करेंगे, अगर आप संविधान की बात करेंगे, तो आपको सबको सबके हिस्से का हक देना होगा। akhilesh yadav ने केवल यही कर दिया, जिसको जो हक चाहिए था उसको वो हक दिया, और खुद एक ऐसे नेता के रूप में उभरे जिसकी भाषा में एक नफरत की भाषा नहीं है, नकारात्मक राजनीति नहीं है, सकारात्मक राजनीति से लोगों के दर्द से अपना रिश्ता जोड़ लिया। और आज की तारीख में देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी, जिस akhilesh yadav जी को कहा जाता था कि वो बारह के बाद लगातार चुनाव हार रहे हैं, कमज़ोर हो रही है पार्टी, वो पार्टी अपने सृजन से लेकर के अब तक की सबसे बड़ी जीत हासिल करती है। कल्पना करिए akhilesh yadav जब खड़े होंगे सदन में तो पीछे छत्तीस लोग जो खड़े होंगे वो होगा असली आइडिया ऑफ इंडिया, उसमें सारे लोग होंगे।
बिल्कुल।
तो संविधान, पीडीए और akhilesh yadav की लीडरशिप, इन तीनों ने uttar pradesh में ये कमाल किया है।
आखिर में आपसे एक चीज़ और समझना चाहेंगे, राजनीति में देखिए नए नए बच्चे बहुत आए हैं और इस बार akhilesh yadav ने 25, 26, 27 साल के लोगों को, आप इकरा हसन देख लीजिए, आप पुष्पेंद्र सरोज देख लीजिए, आप, आप श्रेया को हालांकि वो हार गई हैं, प्रिया सरोज देख लीजिए, प्रिया सरोज सुप्रीम कोर्ट में शायद लॉयर भी हैं।
प्रिया सरोज,
तो वो जो नई पीढ़ी आ रही है उसको आप कैसे देख रहे हैं राजनीति में?
मैं मैं आ, कमाल की ये रणनीति है और यही इंक्लूसिव पॉलिटिक्स है। एक तरफ प्रिया सरोज, पुष्पेंद्र सरोज जैसे बिल्कुल पच्चीस छब्बीस साल के नौजवान हैं, नए लोग हैं, इकरा हैं। वहीं दूसरी तरफ उसी टीम में आपको राम प्रसाद चौधरी मिलेंगे, नरेश उत्तम पटेल, लालजी वर्मा और उसी जगह पे अवधेश प्रसाद मिलेंगे।
बिल्कुल।
और हरेंद्र मलिक मिलेंगे। ये है इंक्लूसिव पॉलिटिक्स। पांच महिलाएं जीती हैं एक साथ, अलग अलग बिरादरी के लोग जीते हैं। मुझे लगता है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए, एक देश के सदन के लिए ये बड़ा कमाल का है कि हर उम्र का अनुभव आएगा, हर उम्र का उम्र का मिजाज लोकसभा में देखने को मिलेगा। नौजवानों को भी प्रतिनिधित्व दिया और आ, आ, सीनियर लोगों को भी प्रतिनिधित्व दिया। ये मुझे लगता है कि कमाल की शुरुआत है, एक नई तरह की पॉलिटिक्स है, क्योंकि samajwadi party में कोई मार्गदर्शक मंडल तो होता नहीं। samajwadi party एक ऐसी पार्टी बनकर उभरी है और akhilesh yadav एक ऐसे नेता बन के उभरे हैं जो असल में उम्मीद वाले नेता हैं। अब कल्पना करिए, आप इस देश के इतिहास को याद रखिएगा, जब इस बात का इतिहास लिखा जाएगा कि 2024 का चुनाव इसलिए नहीं लड़ा जा रहा था कि किसकी सरकार बनेगी किसकी जाएगी, वो चुनाव इसलिए लड़ा जा रहा था कि अब इस देश में तानाशाही आ जाएगी, इस देश के संविधान को बदल दिया जाएगा, इस देश को हिंदू मुसलमान के नाम पर बांट बांट जाएगा कि मंगलसूत्र भी मुसलमान छीन लेंगे, मटन भी वही खा जाएंगे, भैंस खोल ले जाएंगे। एक uttar pradesh जहां अयोध्या, मथुरा, काशी तीनों, uttar pradesh में बीजेपी की सरकार, yogi aditya nath जैसे मुख्यमंत्री और उधर अमित शाह और मोदी, ऐसे विपरीत परिस्थितियों में एक नेता जो न उनके स्तर पर उतरा, न नकारात्मक राजनीति की, न कोई इस तरह की बात की, और उस पूरे सांप्रदायिक तानाशाही खतरे को चट्टान की तरह खड़ा होकर रोक दिया। ये uttar pradesh का पैगाम है और इसलिए मैं याद करता हूं कि ये एक नया प्रयोग है, uttar pradesh की ही नहीं देश की राजनीति के लिए बहुत शुभ संकेत है और अयोध्या उस शुभ संकेत का मील का पत्थर हमेशा याद किया जाएगा।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया लक्ष्मण जी, आप हमारे साथ आए, तमाम चीज़ बातें की। और बात लक्ष्मण यादव जी से बात करने का फ़ायदा यही है कि जो भी चीज़ें हैं, अंदर की चीज़ें हैं, akhilesh yadav से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, वो बाहर आ जाती हैं और वो समझने की हम लोग विश्लेषण करने की कोशिश हमेशा करते हैं। राजनीति है। अब akhilesh yadav और congress पार्टी जो लगातार चुनाव हार रहे थे uttar pradesh में, बम्पर वोट पड़े हैं, अच्छी खासी सीटें लेकर आए हैं। देखना दिलचस्प होगा कि आगे जो चुनाव हमारे सामने आएंगे उसमें भी यही प्रदर्शन दोहरा पाएंगे akhilesh yadav, rahul gandhi, या फिर कुछ और परिवर्तन देखने को मिलेगा। Bharat ek soch देख रहे थे आप, देखते रहिए। नमस्कार।